हेलो फ्रेंड्स मिस्टर इतिकराजी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक एसे डांसर के बारे में जिन्होंने दोस्तो वॉलिवूट की दुनिया में तहल का मचा दिया है जहाँ पर दोस्तो इनका डांस लोगों को इतना ज्यादा पसंद आ रहा है कि लोग इनकी तरीफ करना कम नहीं कर रहे हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं नूरा फतेही के बारे में जो कि दोस्तो वॉलिवूट की सुपर हिट डांसर बन चुकी है जब नूरा फतेही के जन हुआ दोस्तो नूरा की मा एक इंडियान है और एक इंडियान होने के नाते उनकी बेटी नूरा भी एक इंडियान ही है लेकिन दोस्तो नूरा के family कनाडा में राते हैं जिसके कारण दोस्तो नूरा का जनम कनाडा के मॉन्ट्रियल सहर में 6 जनवरी 22 को हुआ था दोस्तो नूरा पतेही को सुझु से ही music और dancing में काफी ज़्यादा मन लग दा था और डांस करना तो इनका सौक ही बन गया था नूरा फतेही ने अपनी एस्कूली पढ़ाई टोरंटो के वेस्ट डिव सेंटेनियल सेकेंडरी एस्कूल से पुरा की हलाकि दोस्तो नूरा को पढ़ाई में ज्यादा इंट्रेस्ट ना होने के कारण उन्होंने अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी दोस्तो नूरा को सुरू से ही एक एक्टर वनने का सपन था और इसलिए दोस्तो इन्हों ने इंटरनेट के माधियम से डांस सीखना सुरू कर दिया कुछ समय बाद कॉले छोडने के बाद इन्होंने आरेंज मोडल मेनेजमेंट नाम की एक टेलेंट एजेंसी के साथ एक मोडलिंग कोंट्रेक्ट साइन किया और यहीं से इन्हें इंडिया में एड्स करने का मौका मिला जैसा कि एवरी यूथ और चिप्स की एड्स किया और एसे ही आगे बढ़ती गई फिर दोस्तो इन्हें पहली बार बॉलिबूड की एक फिल्म में काम करने का मौका मिला जिस फिल्म का नाम था रोर टाइगर्स और सुन्दरवन हाला कि उनकी यह मूवी बॉक्स अपिस पर इतना कमाल नहीं कर पाई लेकिन उनकी एक्टिंग को क्रिटिक्स ने बहुत सरा और इसके बाद वहां 2015 में तेलगू सीनेमा की टेमपर फिल्म में एक डांस में नजर आई दोस्तो क्या आप इमरान हासमिक की फिल्म मिस्टर एक्स देखिये दोस्तो नूरा फतेही ने मिस्टर एक्स में भी एक डांस परफर्मेंस किये दोस्तो नूरा फतेही ने इतना सारे परफर्मेंस किया डांस किया लेकिन अभी तक इनको वह पुपुलारिटी नहीं मिली थी जो इनको चाहिए था इसके बाद 2015 में नूरा पतेई बीग बॉस सीजन 9 में दिसंबर में वाइल्ड कार्ड एंट्री के तोर बर नजर आई इसके बाद नूरा 2016 में जलक दिखलाजा और एंटर्टेन्मेंट की राद जैसे कई लियालिटी सोज में भी नजर आई जिससे धीरे धीरे उनकी पुपुलारिटी और बढ़ने लगी और दोस्तों वह चीज जिसने नूरा पतेई को एक संसेशनल बना दिया 1990 का गाना दिलवर इस गाने में नूरा ने वैली डांस किया था और यूटूबपर अप्लोड करने के बाद 20 गनटे के अंदर इस वीडियो पर 100 मिलिए वियूस मिल गया और यह वीडियो सबसे कम समय में 100 मिलिए वीडियो बन गया जिसके बाद नूरा फतेही को आज करोडों लोग जानते हैं नूरा फतेही ने ओनलाइन वीडियोज देखकर वैली डांस सिखी और अपने आपको कई सारी चीज़े सिखाई और खुद को उस काबिल बनाया जो वहाँ बनना चाहती थी और यही कारण है कि नूरा फतेही अपने आपको वहाँ तक पहुँचाई जहां तक उनको पहुँचना था तो दोस्तो यहीं थी नूरा फतेही की लाइफ एस्टोरी दोस्तो आपको यह जनकारी कैसी लेए कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और हमारे चैनल पर पहली वार आए तो सब्सक्राइब जरूर किजिएगा और यह वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और सेर जरूर कर दीजिए तो फिर मिलेंगा नेस्ट वीडियो में तब तक लिए जैहिं वंदे मात्रों